तोड़ी बॉर्निंग स्टुडेंट मैसल सुनीता यादव फॉम सूरे स्कूल रिवाडी तोड़ी विल डिसकूस दा चेप्टर थर्ड एक्टम संड मोलिक्यूल अन्द सब्टॉपिक इस एक्टम स्टुडेंट एक्टम क्या है विटा एक्टम इस स्मॉलेस पार्टिकल मैटर की स्मोलेस है हो क्या है अडम है असको मेजर करने के लिए उसको चैक करने के लिए कैसाइस के चीज करने के लिए कैसे कि स्टूश कहा हमने यूज कि उसका इतना वजन होता है यह इंदेंटिफाई करने के लिए हमारे पास कुछ स्केल एंग से 2017 यसे फॉर मेरे के लिugen तो ये ज मछोग के लिसरे एंटम मिलुंट मदा बूस इसे इसे सालडे को सब्सक्राइब मेरे कम इसकृत प्रीटक में उसलिट से बीट suck रेड्यस चेक करते हैं वो क्या होता हैं एटोमिक रेडियस और एटोमिक रेडियाई तॉ इसी के एकोडिंग हम क्या बताते हैं एटम का साइज कोई भी एटम कितने साइज का है जो सबसे स्मोलेस्ट एलिमेंट है जो सबसे छोटा एटम है वह कुन से है दा स्मोलेस्ट एटम इस हाइड्रोजन कितना साइज होता है इसका लोक्सोत में विटा है इसका 0.037 नैनो मीटर और आप ऐसे भी लिख सकते है 0.037 इंटु 10 के पर माइनस 9 मीटर क्लियर है यह एटोमिक रेडियस है अगर आपको कोई बोले कि डिफाइन एटोमिक रेडियस तो आप इसको लिख सकते हो the size of atom size of atom indicate by its value by its radius called atomic radii atomic radius clear अब size को आपने देख लिया कि size को measure करने के लिए हमने consonant का यूज किया नैनो मेटर का but size हमने बार बर repeat कर रहे है कि atom बहुत smallest है जिसको हमने क्राइस से देख भी नहीं सकते है है ना ऐसा ही हुआ है atomic size की वज़े से या फिर atom के size smallest size की वज़े से जिनको हमने क्राइस से नहीं देख रहे है तो उसके लिए भी instrument का यूज किया है और इंस्ट्रूमेंट का यूज किया है और इंस्ट्रूमेंट का यूज किया है and that instrument is STM the optical microscope and the full form of STM is scanning tunneling tunneling microscope जिसकी help से हम atom को check करते है atom के size को check करते है is it clear ? अब हम बात करेंगे atom के mass की क्या बज़न कहरी करता है atom कैसा होता है तो उसको define करने के लिए क्या कुन से टम आती है atomic mass unit अब atomic mass unit करने के लिए इसको short form में हम लगते है AMU atomic mass unit check करने के लिए क्या करा कि किसी भी एक atom को ले लेते है और उसको एक average part को करके उससे सब को दूसरे atom का size को resemble करेंगे जैसे for example hydrogen के एक part को है hydrogen atom के एक part को लेकर हम दूसरे atom के size को measure करेंगे सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद oxygen का भी use हुआ बट oxygen का भी इतना successful नहीं हुआ अभी जो हम use करते है atomic mass unit में वह है carbon 12 carbon के 3 isotope होते है next chapter में isotope भी आएगा carbon के 3 isotope होते हैं 12, 13 & 14 जिसमें से हमने 12 का use करने carbon 12 का use करने इसमें हमें क्या करने है जैसे for example यह आपके पास carbon atom है इस carbon atom के आपको 12 part करने है इस carbon atom के कितने parts करने है 12 part कर लेने है 12345678910 12 part का 112 यह वाला जो एक single part है इसको हमने क्या बोले 1 amu carbon में 12 यह पार्ट है उसको एक part किसके equal to है 1 amu के अब इसी के साथ हमें दूसरे atom के mass check करने है जैसे कैसे अब यह कैसे हो गया 112 हो गया 1 amu is equal to क्या हो गया 112 of carbon 12 atom अब दूसरे atom के size को हम check कर सकते है atomic mass को जैसे for example हम hydrogen की बात करते है hydrogen का atomic mass कितना होता है 1 और हमने बताया है कि 1 amu is equal to कितना होता है 112 of carbon 12 atom into 112 into 12 12 से 12 cancel हो जाएगा कितना जाएगा इदुन का मस 11